कल जब हम यहाँ से लाइव Karachi स्टूडियो से आपसे बात कर रहे थे और यकीनन हमारे कुछ मेहमान हमें lahore से भी ज्वाइन कर रहे थे, we did not know the kind of madness that was happening in Lahore. आपको बताते चलें, यकीनन इस वक्त ज़द आम बात है कि चवालीस साल का बारिश का रिकॉर्ड टूटा है। Honestly speaking, it was the writing on the wall. सबसे पहले माहौलियाती तब्दीली की वजह से हम मोस्ट अफेक्टेड हैं, नंबर वन। सेकेंडली, अगर हम सिर्फ इस हफ्ते की नज़र पे नज़र डालते हैं, सरहद के उस पार दिल्ली और मुंबई दोनों जगहों पे बारिश का रिकॉर्ड टूटा है। सो ये एक्सपेक्टेड था कि इतना ज़ोरदार स्पेल पाकिस्तान में आने वाला है। बात यह है कि हम कितने इस तरह की चीज़ों के मुतहम्मिल हो सकते हैं, कितने हम उसके लिए तैयार हैं। मैं कल ये भी देख रही थी कि इस बात का क्रेडिट ले रही थी पंजाब हुकूमत कि रिकॉर्ड टाइम में आ, पानी की निकासी को यकीनी बनाया गया है, लेकिन जो मनाजिर आपके सामने थे, अगर हम कुछ विजुअल्स उसमें से आप उसमें से आपको दिखा सकें, सिविल अस्पताल से लेके ये आपके पौश इलाके हैं, पौश इलाकों के साथ साथ जो नशेबी इलाके हैं, जो अंदरून शहर का मामला है, वहाँ पर सूरत हाल काफ़ी अबतर थी। और अब शायद ये हमारा तरीक़ेकार बन गया। अगर आपको याद हो तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग के हवाले से पंजाब ने काफ़ी लीड ली थी। मुख्तलिफ इस तरह की जब बारिशें होती थी तो इस पानी को ज़ाया ना हो, ये ये पानी जमा किया जा सके, लोगों के इस्तेमाल में लाया जा सके, अंडर वाटर इसको सेव किया जा सके, ये एटलीस्ट क्लेम्स थे गुज़िश्ता हुकूमतों के और एडमिनिस्ट्रेशन के। क्या ये अभी भी पॉसिबल है? इस वक्त जो सूरत हाल है वो चाहे आप Karachi की बात करें, इस्लामाबाद की बात करें, lahore की बात करें, हमारी तमाम की तमाम अर्बन डेवलपमेंट धरी की धरी रह गई है। सवाल ये भी है कि क्या ये वाकई हमारी फ़ॉल्ट है? काफ़ी चीज़ों में हम अपने आप को इतना बेहतर तरीके से नहीं कंडक्ट कर पा रहे, तैयारी नहीं कर पा रहे। और दूसरी तरफ आप ये भी देख सकते हैं कि रिकॉर्ड तोड़ बारिशें भी हो रही हैं। सबसे पहले जी चलते हैं lahore की तरफ, वहाँ हमारी साथी हुमा भट्ट मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि lahore के शहरियों के लिए क्या इस वक्त तकालीफ कम हुई हैं, पानी की निकासी यकीनी बनाई गई है, कहाँ कहाँ पानी अभी भी खड़ा है और क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम हुमा।
वालेकुम अस्सलाम सिदरा। बात करूँ lahore की तो गुज़िश्ता रोज़ जो बारिश हुई थी, हम लोग नो डाउट ये ज़रूर कहेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है उसने बहुत अच्छे तरीके से सब कुछ टैकल किया है। वो जगह, वो इलाके जहाँ पर हम लोग देखते थे कि पानी जो है वो अगले दिन तक हमें दिखाई देता था, आज मैं ये ज़रूर कह सकती हूँ कि वो जगह जैसे कि आबिद मार्केट है, करतबा चौक का एरिया है, लक्ष्मी चौक का एरिया था जहाँ पर पानी ज़रूर खड़ा रहता था, अगले दिन भी हमें दिखाई देता था, आज वहाँ पर वो पानी जो है वो नहीं दिखाई दे रहा। कल हम लोगों ने देखा जब बारिश हुई तो कोई ऐसी जगह नहीं थी, कोई ऐसा एरिया नहीं था जहां पर पानी ना दिखाई दिया हो। हर जगह, हर एरिया, हर घर, हर गली मोहल्ला जो है वो पानी से भरा हुआ था। इवन जो हॉस्पिटल्स थे वो भी पानी पानी ही दिखाई दे रहा था।
बिल्कुल।
सबसे ज़्यादा जो पानी दिखाई दिया वो हमें जनरल हॉस्पिटल में दिखाई।
हुमा, इस वक्त की जो आ, करा जी बिल्कुल। हुमा, जिस तरह के हम देख सकते हैं कि सिंध में भी ये ऐलान किया गया है कि जब तक ये बारिशों का सिलसिला है चौदह अगस्त तक आ, स्कूल्स की, कॉलेजेस की छुट्टियों को ज़्यादा एलोंगेट कर दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है। दूसरी तरफ दफातर भी ऐसी सूरत हाल में बंद हो जाते हैं। Lahore के हवाले से, Lahore की कल की बारिशों के हवाले से कुछ नाखुशगवार वाक़यात भी रिपोर्ट हुए, जिसके अंदर दो इंसिडेंट्स ऐसे थे जिसमें छत गिरने की वजह से तकरीबन एक ख़ातून और पाँच एक ख़ातून के हलाक होने और पांच लोगों के ज़ख्मी होने की इतला भी आई है। हुमा, मुझे बताइए कि बिजली का क्या हाल रहा? सुनने में ये भी आया कि लेस्को के कई फीडर ट्रिप हो गए, जिसकी वजह से कई इलाकों में घंटों बिजली गायब रही।
बिल्कुल, ये ज़रूर रहा, घंटों से भी ज़्यादा हम लोग कह सकते हैं।
हम्म
कहीं कई जगहों पर तो रात को बिजली जो है वो बहाल की गई और साथ ही साथ में सिर्फ बिजली ही नहीं, साथ ही में पानी जो था वो भी गायब रहा। तो ऐसा लग रहा था जैसे करबला का माहौल है और पानी जो है वो कहीं दस्तयाब नहीं है कहीं पर, क्योंकि हम लोगों ने ये देखा कि बहुत से ऐसे ट्यूबवेल्स वाले एरियाज थे जहां पर पानी चला गया, किसी की किसी जगह पर मोटर्स जो हैं वो ट्यूबवेल्स की जल गई, वो उसको सही करवाने में, रिपेयर करवाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा, जिसकी वजह से ये बिजली का निज़ाम और पानी का निज़ाम बहुत ही बुरी तरह, जिसे दरहम बरहम कहते हैं, वो रहा।
जी मुतासर हुआ है, बिल्कुल सही। हुमा, हमारे साथ Karachi में हमारे साथी सैयद कैसर अब्बास मौजूद हैं।
और
बहुत बहुत शुक्रिया कैसर ज्वाइन करने के लिए। कैसर, Karachi वालों की अल्लाह ताला ने सुन ली है, ये अब्र रहमत बन के ही अभी तक बरस रहा है। कोई नाखुशगवार वाक़या उस नौइयत का, जिस तरह की अर्बन फ्लडिंग, जैसे हम कहते हैं ना Karachi के कई इलाके डूब गए, ज़ेर आब आ गए, उस हद तक तबाही नहीं आई है, लेकिन अभी ख़तरा टला नहीं है क्योंकि आने वाले दिनों में भी बारिश की पेशन गोई है। इस वक्त क्या सूरत हाल है शहर के मुख्तलिफ इलाकों में?
जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सिदरा। इस वक्त Karachi की सूरत हाल से हम आपको आगाह करते चलें। Karachi में इस वक्त भी मतला अबर आलूद है। अच्छा, रात गए जो है बारिश का सिलसिला जारी रहा है। रात गए बारिश होने के बायस जो है शहर में जगह जगह पानी खड़ा हुआ।
जी।
तीन चार आ, दिन से जारी जो स्पेल है वो बरस रहा है। कहीं बारिश होती है, कहीं रिमझिम होती है। मुकम्मल खुल के जो है Karachi में बरसात नहीं हो पा रही है। इसकी एक जो वजह है वो Karachi का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इस वक्त का, इस हवाले से जो माहौलियाती तब्दीलियाँ पेश आ रही हैं Karachi में, क्योंकि Karachi इतना फैल चुका है और उसमें दरख्त ना होने के बाइस और हाई राइज़ बिल्डिंग के बाइस जो है वो कहीं बारिश होती है और कहीं बारिश नहीं होती।
जी सही।
अगर हम मजमूई तौर पर बात करें, Karachi में इस वक्त सबसे ज़्यादा बारिश गडाब टाउन में हुई है। गडाब टाउन का जो एक बड़ा इलाका है वो बलूचिस्तान से मिलता है, जिसमें केरथर नेशनल पार्क में काफ़ी दरख्त वगैरह हैं तो वहाँ बारिश ज़्यादा होती है। दूसरे नंबर पे अगर हम बात करें तो नॉर्थ नाज़िमाबाद का इलाका है जहाँ चौदह मिलीमीटर तक बारिश हुई है। इसके बाद एयरपोर्ट और शाहरा फैसल कारसाज पे थोड़ी ग्रीनरी है, दरख्त हैं, जिसके बाइस यहाँ बारिश हो जाती है। अभी तीन अगस्त से नया स्पेल जो है वो कराची में दाखिल होगा। बहरा अरब में हवा का कम दबाव जो है वो तैयार है, जो मुंबई में और lahore में शदीद बारिशों का सबब बन रहा है। तो अभी तो कराची में जो है नया हमने स्पेल आ, आते देखना है। और कराची का सबसे बड़ा मसला ये है कि ज़रा सी बारिश होती है तो लाइट्स चली जाती हैं, शहरी बड़े दोहरे मसाइल का।
जी वैसे इससे पहले कि कैसर इससे पहले कि आप लाइट्स और बिजली के हवाले से बात करें, मुझे बताएं कि कराची में इस मानसून में ख़ास तौर पे हमने नया ट्रेंड ये देखा है कि अगर सड़क के इस पार बारिश हो रही है तो दूसरी तरफ बिल्कुल खुश्क ज़मीन पड़ी हुई है। ये जो स्पोरेडिक बारिशें हो रही हैं, यानी एक तो आपने कहा कि खुलकर बारिश नहीं हो रही और पूरे शहर में भी एक, एक वक्त में बारिश नहीं हो रही है, ये एक नया पैटर्न है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, माहिर फ़ल्कियात और मौसमियात के माहिर जो हैं उनसे जब बात होती है तो उनका यही कहना होता है कि कराची में जो मौसमियाती तब्दीली है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के बाइस है, जिसमें हवा का जो त, त, नमी का तनासुब है वो जब तक कम नहीं होगा तो खुलकर कराची में एक साथ बारिश नहीं हो, होगी। इसी वजह से जो है वो हेल्थ की जो सिचुएशन है वो भी कराची में ख़राब नज़र आती है।
जी
नज़ला, ज़ुकाम, खांसी भी बढ़ती नज़र आती है और जल्दी अमराज भी।
बिल्कुल। वैसे आपने कैसर, सॉरी आपने, मैं बार बार आपको वैस कर रही हूँ, I don't know why. Qaiser आ, मुझे ये बताइए कि आप क्योंकि हेल्थ का जिक्र कर रहे हैं, हुमा की तरफ वापस आना चाहूँगी। हुमा, जो मनाजिर हमने सिविल अस्पताल के देखे, ये ज़रा बताइएगा सर्विसेज हॉस्पिटल में वहाँ पे क्या इस वक्त सूरत हाल है? मरीज़ काफ़ी परेशान थे, गंदगी, हाइजीन और यकीनन एक बहुत ही अबतर सूरत हाल थी, क्या वहाँ से निकासी आपको यकीनी बना लिया गया है?
जी बिल्कुल, हम लोग ये ज़रूर कहेंगे कि सर्विसेज अस्पताल में, जनरल अस्पताल में और मेयो हॉस्पिटल में, इन इन तीन जगहों पर हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पानी देखा था और ज़्यादा पानी जो था वो जनरल हॉस्पिटल में दिखाई दिया था।
जी
सर्विसेज अस्पताल का पानी जो है वो ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के अराउंड <clears throat> जो है वो निकाल लिया गया था।
सही।
और इसी तरह जनरल अस्पताल का अगर जिक्र किया जाए तो वो अढ़ाई बजे के बाद तक, क्योंकि वासा हुकाम भी वहाँ पर मौजूद थे, वहाँ पर वो काम जो है वो जारी था और वहाँ पर किया जा रहा था पानी निकालने का काम।
जी।
मरीज़ों का अगर जिक्र किया जाए तो मरीज़ बेहद परेशान थे, क्योंकि वो मरीज़ जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में भी वहाँ पर दिखाई दे रहे थे और बहुत बुरी हालत में वहाँ पर आए हुए थे, उन लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा कि एकदम वहाँ पर जो सर्विसेज अस्पताल और जनरल अस्पताल में पानी आया तो उन्हें कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो इस जगह पर अब कहाँ पर जाएं, क्योंकि यहाँ पर ज़मीन पर सारा पानी है और वो बेड पर बैठे हुए हैं और उनका इलाज जो है वो किया जा रहा है। डॉक्टर्स भी परेशान हो गए थे, लेकिन फौरी तौर पर मशीनरी जो है वो बुलाई गई और वो पानी जो है वो निकालने की कोशिश भी की गई और निकाल भी लिया गया। लेकिन दूसरी तरफ मरीज़ों की तरफ से एक ही मुतालबा किया जा रहा है कि एटलीस्ट जो ये हॉस्पिटल्स हैं उनमें कोई ऐसा निज़ाम होना चाहिए कि जितनी भी बारिश हो जाए एटलीस्ट वहाँ पर पानी ना दिखाई दिया जाए, क्योंकि वहाँ की जो सिचुएशन है, लोग इतने परेशान हालत में आते हैं और ऐसी सूरत हाल में मज़ीद परेशानी लेना जो है वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है।
बिल्कुल हुमा, अनफॉर्चुनेटली जैसे बाकी चीज़ों की तरह हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेटेड है। कई ये अस्पताल काफ़ी कदीम इमारतें हैं, जिस तरह के हम जानते हैं इनकी सत्तर साल सौ साल हिस्ट्री भी है, तो शायद इसको you know अब एक मज़ीद अपग्रेडेशन की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया हुमा और कैसर हमारे साथ मौजूद होने के लिए, Karachi और lahore की सूरत हाल से आगाह करने के लिए। आज भी दोनों शहरों में बारिश मुतवक्के है, तो उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से रहें और ये बारिश अब्र रहमत बनकर ही हमारे लिए आए।